बड़ा चिंता में हूं जिस तरह का फैसला संभल में हुआ। एक दिन पिटिशन दाखिल होती है, उसी दिन जो है सिंगल पार्टी ऑर्डर हो जाता है, उसी दिन जो है सर्वे टीम बन जाती है। मैं किसी तरह की हिंसा का, पथराव का कोई समर्थन नहीं करता हूं, लेकिन इसकी आड़ में अगर गोली से न्याय होगा, धार्मिक स्थल हैं जो सनातन संस्कृति से जुड़े हुए हैं, आज के समय में वो कहीं ना कहीं बौद्धिस्ट जो हैं बौद्ध विहारों के आसपास हैं। अगर कल ये लोग आके सर्वे के लिए निचली अदालतों में एप्लीकेशन करने लगे और ये इस तरह चलता रहा तो मैं तो अभी झांसी में जो आपने देखा कि 10 बच्चों की जान गई। मैं जहां से आता हूं नगीना बिजनौर जिले से, मेरे जिले में आईसीयू नहीं है। मायावती जी हमारी सीनियर नेता है, उन्होंने बहुत जिम्मेदारी से समाज की सेवा की एक लंबे समय तक की
हम्म,
और वो समाज को लेकर अभी तक चिंतित है।
ठीक है।
मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो काम उनके द्वारा अधूरा रह गया उस काम को हम लोग पूरा करें।
नमस्कार। देश में मंदिर और मस्जिद को लेकर विवाद हो रहा है। संभल का विवाद अभी थमा नहीं है कि अजमेर शरीफ का अब जिक्र शुरू हो गया है। इस बीच हमारे साथ यूपी की राजनीति के बड़े चेहरे, उभरते हुए चेहरे कहिए, चंद्रशेखर हमारे साथ हैं, जो कि नगीना से सांसद हैं। पिछली बार चुनाव जीतकर लोकसभा चुनाव में ये सांसद बने, उपचुनाव में भी इन्होंने ठीक-ठाक वोट बटोरे। तो आइए उनसे बातचीत करते हैं, तमाम सवाल पूछेंगे, देश की राजनीति किधर जा रही है, इस पर बातचीत होगी, बातचीत उपचुनावों को लेकर होगी। तो सर आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, देश की राजनीति किधर जा रही है? संभल में हमने देखा कि सर्वे को लेकर बवाल हुआ, हिंसा हुआ।
मैं समझता हूं कि जब हम आज़ादी के 75 साल पार कर रहे हैं तो आज हमें कंपैरिजन करना चाहिए फर्स्ट डे से, यानी कि 15 अगस्त 1947 से और आज, कि हमने क्या पाया और क्या खोया। और जो सबको एक सूत्र में पिरोने वाले संविधान के जो उद्देश्य थे, जो लक्ष्य थे, हम उनमें से कितनों को प्राप्त कर पाए। क्या आखिरी व्यक्ति पे रोटी, कपड़ा, मकान, पीने के लिए साफ पानी, उसके बच्चों के लिए एजुकेशन, अच्छी चिकित्सा, रोजगार, किसानों की तकलीफें, मजदूरों की तकलीफें, महिला सुरक्षा, इकोनॉमिक रूप से हम लोग कितने सशक्त हो पाए, ये बहुत बड़ा विषय है आकलन करने का। हम किसी दूसरे को कहने से पहले अपने अपने अंदर देखें। डिबेट में जब हमारे यहाँ चर्चा होती है तो हम दूसरे देशों से तुलना करते हैं, लेकिन क्या एक बार हम अपने अंदर झांक के देखते हैं कि हम जो आर्थिक गैर बराबरी उसको कितने बड़े पैमाने पे कमजोर कर पाए, कि जो पर कैपिटल इनकम है वो कहाँ है, रिसोर्स क्या लोगों तक पहुंच पा रहे हैं, नहीं पहुंच पा रहे, स्कीम्स जो है उसका लाभ लोगों तक पहुंच पा रहा है, नहीं पहुंच पा रहा। तो हम ये देखते हैं, कभी-कभी ऐसा लगता है कि इन सब चीजों पे पर्दा पड़ा रहे।
तो कुछ नया देना पड़ेगा। और मैं इस कॉन्स्पिरेसी को उसी का हिस्सा मानता हूँ, चाहे संभल हो, ज्ञानव्यापी हो। और आज जब हम चर्चा कर रहे हैं तो एक बड़ा मुद्दा अजमेर शरीफ का भी सामने आ गया और ये नहीं पता कल मथुरा का आएगा या कहीं और का आएगा या किसी और स्टेट का आएगा।
अजमेर का भी आ गया है।
और ये ज़्यादातर वहीं हो रहा है जहां बीजेपी की गवर्नमेंट जो है पावर में है।
जो निचली अदालतें जो इस सर्वे का निर्णय ले रही हैं, क्या आपको लगता है कि इसके पीछे चंद्रचूड़ का जो है वो पुराना फैसला?
जी। सिर्फ चंद्रचूड़ जी का नहीं, एक हाई कोर्ट का भी फैसला है जिसको आज मैं स्टडी कर रहा था। लेकिन मैं फिर आपसे ये कहूंगा कि पार्लियामेंट ने, आप समझिए, देश सिर्फ दीवारों से नहीं बना हुआ है, देश सिर्फ जो है सीमाओं से नहीं बना हुआ है, देश दिलों को जोड़ने के लिए संविधान में का जो प्रिम्बल है वो एक ऐसी भावना की स्थापना करता है कि देश का अंतिम व्यक्ति जुड़ा हुआ है, कश्मीर का व्यक्ति और कन्याकुमारी का व्यक्ति आपस में कनेक्ट है। और जब पार्लियामेंट में चर्चा होती है तो वो कश्मीर के व्यक्ति के लिए भी होती है और कन्याकुमारी के लिए भी होती है। अब सवाल ये है कि जब पार्लियामेंट ने वर्शिप एक्ट 1991 बनाया और वो लोकसभा राज्यसभा से पारित होकर राष्ट्रपति जी के सिग्नेचर से कानून बन गया है, उसके बावजूद जहां आज हमें, और अगर मैं उत्तर प्रदेश की बात करूं, करूं सीधी बात करूं, तो अभी झांसी में जो आपने देखा कि 10 बच्चों की जान गई, जहां हम ऐसे दौर में हैं कि हम पे मेडिकल फैसिलिटी भी बहुत अच्छी तरह की नहीं है। मैं जहां से आता हूं नगीना, बिजनौर जिले से, मेरे जिले में आईसीयू नहीं है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में। जहां हम इस हालात में हैं वहां हम उन सब चीजों से दूर होके जो हिस्टोरिकल फैक्ट हैं उन पे जो है ज्यादा अच्छा रखना है। मैं मानता हूं कि अगर इसी तरह से इसी गति से आगे बढ़ते रहे तो कल शायद कोई और रिलीजन का आदमी, जैसे बुद्धिस्ट लोग खड़े होकर कहेंगे, क्योंकि ये भी हिस्टोरिकल है कि सम्राट अशोक ने बहुत सारे बौद्ध स्तूप बनाए थे और ये भी कई कई जगह पे कहा जाता है कि बहुत सारे जो धार्मिक स्थल हैं जो सनातन संस्कृति से जुड़े हुए हैं आज के समय में वो कहीं ना कहीं बुद्धिस्ट जो हैं बौद्ध विहारों के आसपास हैं।
हाँ।
अगर कल ये लोग आके सर्वे के लिए निचली अदालतों में एप्लीकेशन करने लगे और ये इस तरह चलता रहा तो मैं ये समझता हूं कि शायद हम लोग इस देश को एकजुट करके आगे बढ़ाने में नाकामयाब साबित हो जाएंगे, जिसकी उम्मीद, जिसका सपना फाउंडिंग फादर्स ने और उन क्रांतिकारियों ने जिन्होंने बलिदान दिया वो देखा था।
तो इसका समाधान क्या है? हम चर्चा तो कर रहे हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि हर जगह मंदिर मस्जिद का नया मामला आ जा रहा है, दंगे हो रहे हैं, हिंसा हो रही है, तो इसका क्या समाधान निकाला जाए, क्या करें कि ऐसा ना हो?
तो वर्शिप एक्ट 1991 वो यही था कि इस इशू पे अब कोई डिबेट नहीं होगी। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जिस धार्मिक स्थल की स्थिति जो थी वो वही रहेगी। और ये माना गया कि इससे, क्योंकि धर्म एक सेंसिटिव इशू है, यहाँ लोग पूरे पूरे दिन 16-16 घंटे का फास्ट रखते हैं, व्रत रखते हैं। यहाँ 30-30 दिन के रोजे रखे जाते हैं।
हम्म।
आप समझो ना, हमारे देश में ये बहुधर्मी देश है, तो धर्म सेंसिटिव इशू है सबके लिए। तो अगर हम इससे इतर जो है बुनियादी मुद्दों पे ज्यादा काम करेंगे तो शायद जो है हम इस तरह की कॉन्स्पिरेसी से बचे रहेंगे। और मैं बड़ा चिंता में हूं जिस तरह का फैसला संभल में हुआ, एक ही दिन पिटीशन दाखिल होती है, इस बात को कोई डिसएग्री नहीं करेगा जो मैं आपसे कह रहा हूं। एक दिन पिटीशन दाखिल होती है, उसी दिन जो है सिंगल पार्टी ऑर्डर हो जाता है, उसी दिन जो है सर्वे टीम बन जाती है, शाम को सर्वे के लिए टीम चल जाती है। क्योंकि भारत की सरकार सिस्टम पे आरोप है कि वो बहुत लेजी, जो काम कागज आज गया वो कई महीने बाद जो है वो फाइल साइन होगी, लेकिन उस दिन जो हुआ है वो इस कॉन्स्पिरेसी को और बढ़ावा देता है कि भाई इतनी तेजी क्यों बरती गई, और एक बार सर्वे के बाद दूसरी बार सर्वे क्यों, और फिर पुलिस का रोल, एडमिनिस्ट्रेशन का रोल, वहां के लोकल लीडरशिप का रोल। और मैं समझता हूं इसका एक हल बहुत सा, सही है जिसमें सबको दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, इसकी जांच हो जाए, सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में सीबीआई के द्वारा इसकी जांच हो जाए, और जो दोषी हो, चाहे वो सत्ता पक्ष के लोग हों, चाहे वो विपक्ष के लोग हों, इवन चाहे उसमें मैं क्यों ना हूं, क्योंकि लोगों की जान वैल्यू रखती है।
वहां के सीओ अनुज चौधरी को लेकर लोगों में बड़ा नाराजगी है, लोग कह रहे थे कि उन्होंने ही वहां पर मामला भड़काया।
अब मैं अनुज को आरोपी नहीं कह रहा हूं, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि इसकी जांच हो और जो दोषी हो, चाहे वो सीओ हो, चाहे वो कमिश्नर हो, चाहे वो एसडीएम हो, चाहे वो एडीएम हो, चाहे डीएम हो, चाहे एसएसपी हो, जो कोई हो, उस पर कार्रवाई हो। और अगर कोई वो विपक्ष का नेता हो जिसने, उस पर भी कार्रवाई हो।
ठीक है।
मैं फिर मैं आपसे कहता हूं, मैं किसी तरह की हिंसा का, पथराव का कोई समर्थन नहीं करता हूं, लेकिन इसकी आड़ में अगर गोली से न्याय होगा तो मैं इस बात से भी सहमत नहीं हूं, क्योंकि हर चीज का रास्ता है, हिंसा किसी चीज का हल नहीं है। मैं इस बात को बहुत अच्छी तरह जानता हूं, क्योंकि मैं एक लॉयर भी हूं और भारत का एक जिम्मेदार नागरिक भी हूं।
जब आप संभल जा रहे थे तो आपको हापुड़ में ही रोक दिया गया, तो क्या बातचीत हुई आपकी और पुलिस के बीच, क्या कहा पुलिस वालों ने?
देखिए, मेरी ये बातचीत हुई कि सबसे पहले आज जो माहौल वहां का बिगड़ा उस माहौल को शांतिप्रिय बनाया जाए, इसके लिए पुलिस द्वारा कोई ऐसी कार्रवाई ना की जाए जब किसी एक वर्ग में भय पैदा हो या किसी वर्ग में निराशा पैदा हो। दूसरा, जिन बच्चों की जान गई है उन पर उनके परिवार की एप्लीकेशन लेकर जिसके खिलाफ वो एप्लीकेशन दे रहे हैं उसके खिलाफ कार्रवाई और जांच कर, कार्रवाई की जाए, जांच कराकर।
लोकसभा चुनाव में आप सांसद बन गए तो हम उम्मीद कर रहे थे कि इस बार के उपचुनाव में आपको कुछ सीटें मिलेंगी, कुछ बेहतर परफॉर्मेंस होगा, तो फिर ऐसा कुछ दिखा नहीं, इसकी क्या वजह मानते हैं आप?
कहां पर?
इस बार यूपी उपचुनाव में।
कौन कहता है कि नहीं दिखा?
अगर मीडिया देखना ना चाहे तो अलग बात, ठीक है।
सीटें नहीं मिली।
क्या सीटें मिलना ही, ऐसे तो बहुत सारी पार्टियां जिनको सीटें नहीं मिली।
हम्म।
राजनीति में उतार चढ़ाव होते हैं। आजाद समाज पार्टी नई पार्टी है, धीरे धीरे अपनी जगह बना रही, विश्वास हासिल कर रही। और आपको नहीं पता कि बड़ी बड़ी जो पार्टियां, राष्ट्रीय पार्टियां हमसे कई सीटों पे पीछे चली गई। और ये कैसे हुआ? ये भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी के स्वाभिमानी कार्यकर्ताओं की मेहनत से हुआ। और मैं धन्यवाद दूंगा जिस समाज में मैं पैदा हुआ हूं, उसने जिस तरह से मेरे ऊपर भरोसा किया है, मीरापुर में, गाजियाबाद में, कुंदरकी में, खैर में और अन्य सीटों पे, मैं उनका धन्यवाद दूंगा।
मीडिया ने ये वाली
और मैं उनको वचन देता हूं कि मैं उनके विश्वास को टूटने नहीं दूंगा। जिन उम्मीदों से उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा है, मैं इस हाथ को संभाल कर रखूंगा। हमेशा अपने व्यक्तिगत हितों से समाज हितों को प्रायोरिटी देके, देश हितों को प्रायोरिटी देके संघर्ष करता रहूंगा। आपको पता है महाराष्ट्र में हम 21वें राउंड के बाद जाके हारे एक सीट, शुरू से आगे चलते रहे छठे सातवें राउंड से, लेकिन जब एक तरफा सरकार बनने लगी तो हम 3400 के लगभग वोट से चुनाव हार गए।
हम्म।
आप इसको कहाँ, जो पार्टी यहाँ शुरू हुई है उत्तर प्रदेश में और महाराष्ट्र में सीट जीतने करीब पहुंच रही है, आप इसको आसान लेते हैं क्या?
एक वो सीट भी चर्चा में थी जहां से आप इन्फ्लुएंसर ने चुनाव लड़ा था, बहुत कम वोट मिले थे उनको।
अब फिर मैं आपसे कह रहा हूं, मैंने उनको पहले ही कहा था कि इलेक्ट्रोल पॉलिटिक्स अलग चीज है। लोग आपको वोट तब तक नहीं देंगे जब तक आप पर भरोसा नहीं करेंगे कि ये आदमी हमारी लड़ाई लड़ लेगा।
अच्छा, मीडिया ने एक बात, इस बात पे भी गौर किया कि आपने कहा कि मीडिया हर बात पे गौर नहीं करती है, ठीक है आपको सीटें नहीं मिली उपचुनाव में, लेकिन हमने देखा कि मायावती से ज़्यादा वोट मिला, तो क्या आप मानते हैं कि अब जो दलित वोट बैंक है वो उनसे वहाँ से उन, उन पर से भरोसा हट गया है, अब चंद्रशेखर दलितों के बड़े नेता हैं यूपी में?
एक बार आप उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी का भी नाम लें।
हम्म, योगी आदित्यनाथ।
हाँ, मैं फिर आपसे ये कह रहा हूं, मायावती जी हमारी सीनियर नेता है, उन्होंने बहुत जिम्मेदारी से समाज की सेवा की, एक लंबे समय तक की है
हम्म, हम्म,
और वो समाज को लेकर अभी तक चिंतित थी।
ठीक है,
मैं कोशिश कर रहा हूं कि जो काम उनके द्वारा अधूरा रह गया उस काम को हम लोग पूरा करें और वो हमारे लिए हमेशा सम्मान्य रहेंगे।
ठीक है, ठीक है चंद्रशेखर जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
आपका आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आपके लिए मंगल कामनाएं।
तो ये थे चंद्रशेखर, जिनसे तमाम मुद्दों पर हमने बातचीत की। मंदिर मस्जिद को लेकर जो विवाद चल रहा है इनसे, इस पर भी हमने इनसे राय जानी। हमने यूपी उपचुनाव को लेकर भी बातचीत की कि इस बार उनकी पार्टी का परफॉर्मेंस कैसा रहा। मायावती के, की तुलना में अगर बात करें तो चंद्रशेखर को इस बार ज़्यादा वोट मिले, इसके पीछे क्या वजह रही, इस पर भी हमने बातचीत की। बाकी हमारी ये बातचीत आपको कैसे लगी इसके बारे में ज़रूर बताइए और देखते रहिए ABPLIVE.